नमस्ते छात्रों, कैसे हैं आप? अच्छे हैं ना? ओके, तो आज हम आपकी जो हिंदी की किताब है रिमझिम, इस किताब में जो पांचवा पाठ है जहाँ चाह वहाँ राह, इस पाठ का आज हम अध्ययन करने वाले हैं। तो बच्चों, पिछले वीडियो में हमने इस पाठ के आधे हिस्से का अध्ययन किया था। आज हम अगले हिस्से का क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। तो ये पाठ देखते समय या ये कहानी देखते समय हमने देखा था कि इसमें इला नाम की एक लड़की है और वो लड़की कैसी है, हाथों से अपाहिज है। वह कोई भी काम अपने हाथों से नहीं कर सकती है और इसी कारण वो अपने सहेलियों के साथ या दोस्तों के साथ कोई भी खेल नहीं खेल सकती है, जो कि उस मोहल्ले के सभी बच्चे शाम के समय क्या करते हैं, अलग-अलग खेल खेलते हैं, लेकिन इला कोई भी खेल नहीं खेल सकती है। कभी-कभी वो क्या करती, तो जो विष अमृत खेले या पकड़म पकड़ाई खेले उस खेल में शामिल होती, वो खेल खेलने लगती, लेकिन जब धप्पा देने की नौबत आती तो वो क्या हो जाती, निराश हो जाती, क्योंकि धप्पा देने के लिए हाथों की आवश्यकता होती है और इला के हाथ कोई भी काम नहीं कर सकते और इसीलिए वो क्या हो जाती, निराश हो जाती। लेकिन उनके जो अपाहिज हाथ थे वो उसके साथ नहीं दे रहे थे और इसी कारण इला, इला ने मन में ठान लिया, मन में तय कर लिया कि इस हाथ को वो क्या बनेगी, अभी एक चुनौती मानेगी। चुनौती मानकर वो क्या करेगी, अपने जीवन में आगे बढ़ेगी। यहाँ तक हम देखा था, यहाँ तक हम शायद आए थे। अभी इससे आगे हमें इस वीडियो में देखना है। तो हमने देखा था कि इला ने अपने हाथों को क्या माना था, चुनौती माना था। तो <clears throat> जब उसने वह सब अपने पैरों जो काम है वो क्या करने लगी, हाथों के बजाय अपने पैरों से करने लगी। यानी कि इला कोई भी काम हो वो हाथों से नहीं कर सकती थी, लेकिन वो किससे करती, अपने पैरों से करने लगी और कोई भी काम पैरों से करना वो सीखने लगी और उसमें वो माहिर भी हो गई। जैसे कि दाल भात खाना, दूसरों के बाल बनाना, फर्श बुहारना, कपड़े धोना, तरकारी काटना, अध्ययन करना, कोई काम करना, यानी कि जो कोई काम है, हाँ, कपड़ों पर कढ़ाई करना, सभी काम वो क्या करती थी, अपने पैरों से करती थी। यानी कि आपने एक न्यूज़ भी देखी होगी टीवी पर कि एक स्कूल में एक छात्र था, बच्चा था, उस वो अपने हाथों से खाना नहीं खा सकता था, लेकिन वो अपने पैर से खाना खाता था। यानी कि ऐसे कुछ लोग होते हैं जो इस हाथों को चुनौती मानकर वो क्या करते हैं, अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं। तो उसी प्रकार इला भी क्या करती है, हुँ? कोई भी काम अपने पैर से करने के लिए वो काम सीखती है और वो सभी काम अभी अपने पैरों से ही करती है। उसने एक स्कूल में दाखिला भी ले लिया, यानी कि उसने ठान लिया कि वो भी अभी क्या करेगी, स्कूल में जाएगी। लेकिन आपको मालूम है यदि स्कूल में जाना हो तो क्या करना पड़ता है, पढ़ाई करनी पड़ती है, लिखना पड़ता है, और लिखना है तो हाथ अच्छे होने चाहिए, है ना। तो उन्होंने स्कूल में दाखिला लिया, लेकिन उस समय भी उसे बहुत सारी दिक्कतों का, समस्याओं का क्या करना पड़ा, सामना करना पड़ा, क्योंकि दाखिला मिलने में भी बहुत परेशानियाँ आई और उन परेशानियों का सामना करते हुए उन्होंने एक स्कूल में दाखिला ले लिया। कई तो उसकी सुरक्षा को लेकर चिंतित थे, कई उसके काम करने की गति को लेकर चिंतित थे। यानी कि स्कूल में जब वो जाती थी तो उसकी सुरक्षा कौन करेगी, उसके रक्षा कौन करेगा, वो उसको खाना कौन खिलाएगा, वो लिखेगी कैसे, यानी कि ऐसी कई समस्याओं से हाँ, वो स्कूल वाले क्या करते थे, चिंतित रहते थे। तो कई उसके काम करने की जो गति थी, है ना, वो धीरे धीरे करती थी। क्यों? क्योंकि वो पैर से करती थी और इसी कारण वो उसकी गति कैसी थी, कम थी। इसीलिए भी कोई लोग कैसे थे, चिंतित थे। किसी काम को तो वह इतनी फुर्ती से करती, फुर्ती मतलब ऊर्जा से करती, यानी कि मन लगा कर करती कि सभी लोग देखकर क्या हो जाते थे, आश्चर्यचकित रह जाते थे। सभी लोग देखने वाले दंग रह जाते थे कि यानी कि ये लड़की अपाहिज, हाथों से अपाहिज है, फिर भी अपने पैरों से कितना अच्छा काम करती है और कितने जल्दी से काम करती है। ये देखकर देखने वाले लोग क्या हो जाते थे, दंग रह जाते थे। पर किसी किसी काम में थोड़ी बहुत परेशानी तो उसे आती थी, क्योंकि हाथ जो काम हाथों से करना है वो काम कैसे करती थी, पैर से करती थी, और इसी कारण किसी किसी काम में उसे थोड़ी थोड़ी परेशानियाँ आती ही रहती थी। लेकिन वो उस परेशानियों को चुनौती मानकर उसका डट कर सामना करती और वो काम, उस काम में क्या हो जाती, सफल हो जाती। वो परेशानियों के आगे घुटने कभी भी नहीं टेकती थी, उस परेशानियों को वो चुनौती मानती थी। उसी प्रकार स्कूल में वो दसवीं कक्षा तक पढ़ाई की। कहाँ तक पढ़ाई की उसने, तो दसवीं कक्षा तक पढ़ाई की, लेकिन वो दसवीं कक्षा की परीक्षा पास नहीं कर पाई। यानी कि वो दसवीं कक्षा की जो परीक्षा एग्जाम है उसमें क्या हो गई, वो फेल हो गई।
क्योंकि आपको मालूम है दसवीं कक्षा ये बोर्ड की एग्ज़ाम होती है और उसमें टाइम होता है, उस टाइम में उसे एग्ज़ाम देना पड़ता है। और इला को ये मालूम न था कि परीक्षा के लिए उसे अतिरिक्त समय मिलता है। आपको मालूम है जो लोग अपाहिज होते हैं उन्हें क्या सुविधा दी जाती है कि उनको अतिरिक्त समय दिया जाता है, आधा घंटा बढ़ाकर दिया जाता है। यदि किसी का हाथ नहीं है तो वो क्या कर सकते हैं, वो लोग हाँ लिखने के लिए दूसरा कोई व्यक्ति रख सकते हैं। लेकिन ये इला को इस जानकारी के बारे में कोई भी मालूम न था या जानकारी नहीं थी। तो यदि ये जानकारी इला को होती तो वो दसवीं कक्षा में क्या हो जाती, पास हो जाती। लेकिन फिर भी उन्होंने अपने जीवन में निराश न होकर आगे बढ़ने का तय किया और वो सब कुछ खत्म नहीं हुआ है ऐसे मानकर वो क्या करने लगे, अपना काम करने लगी। फिर आगे उसने देखा कि उसकी जो माँ थी वो क्या करती थी, हाँ, या उसकी माँ, उसकी दादी, हाँ, काशीदा काशीदाकारी करती थी। अभी ये काशीदाकारी क्या है, एक हाँ, जो डिज़ाइन है, वो जो कढ़ाई है उसमें से एक टाइप्स है काशीदाकारी। जैसे मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, है ना, जो अलग अलग प्रकार के कपड़ों पर डिज़ाइन बनाई जाती है उसमें से काशीदाकारी है। ये देखो, ये ये अलग प्रकार की डिज़ाइन दिखाई दे रही है, ये अलग प्रकार की डिज़ाइन दिखाई दे रही है। ये जो कपड़े पर बनाई गई ये कैसी है, कांथा की कढ़ाई है। हाँ, ये कहाँ बनाई जाती है तो पश्चिम बंगाल में बनाई जाती है। बंगला की प्राचीन कलाओं में से ये कांथा कढ़ाई है। इसमें पुरानी साड़ियों और सफ़ेद सूती कपड़े को जोड़कर कई परतें बनाई जाती है, है ना। आपने देवरूप में भी देखा होगा कि पुरानी साड़ी देकर आपको क्या अलग अलग प्रकार के डिज़ाइन बनाकर क्या करते वापस दे देते। तो इसी प्रकार बंगला में, बंगाल जो है पश्चिम बंगाल, वहाँ क्या किया जाता है, कांथा कढ़ाई की जाती है और बंगाल की ये प्रसिद्ध प्राचीन कलाओं में से एक है। तो इसमें पुरानी साड़ियों और सफ़ेद सूती कपड़ों के द्वारा ये कढ़ाई बनाई जाती है, ये कांथा कढ़ाई है। दूसरी देखो, ये जो कौन सी कढ़ाई है, चिकनकारी कढ़ाई है। ये कौन सी कढ़ाई है, चिकनकारी कढ़ाई, यानी कि रेशम धागों के सहारे, सुई के सहारे इन क्या किया जाता है, साड़ियों के ऊपर ये डिज़ाइन बनाई जाती है। इसे कहा जाता है चिकनकारी, चिकनकारी कढ़ाई कहा जाता है। ये कहाँ बनाई जाती है तो उत्तर प्रदेश लखनऊ में बनाई जाती है, यानी कि उत्तर प्रदेश में ये कढ़ाई एक प्राचीन कलाओं के रूप में आती है। तो इसमें जो कपड़े होते हैं उन कपड़ों पर ये कढ़ाई की जाती है। सुई धागों के टाकों द्वारा की गई हाथों की कारीगरी लखनवी कढ़ाई कहलाती है, यानी कि हाथों से ये कढ़ाई बनाई जाती है। दुनिया के विभिन्न वस्त्रों में लखनऊ की कढ़ाई एक प्रसिद्ध कढ़ाई मानी जाती है। तीसरी देखो, इसे कहा जाता है क्या? काशीदाकारी कढ़ाई। ये कैसी कढ़ाई है? काशीदाकारी कढ़ाई। तो इसी प्रकार की काठियावाड़ी काशीदाकारी कढ़ाई जो है वो उनकी माँ और दादी क्या करती थी? आ, कपड़ों पर किया करती थी। तो ये कश्मीरी काशीदाकारी कढ़ाई है। कैसी है? कश्मीरी काशीदाकारी कढ़ाई इसे कहा जाता है। कश्मीर में ये कढ़ाई बनाई जाती है। ये देखो तीसरी, ये साड़ी के ऊपर दिखाई दे रही जो डिजाइन है इसे क्या कहा जाता है? तो काठियावाड़ी कढ़ाई। इसे क्या कहा जाता है? काठियावाड़ी कढ़ाई। जो गुजरात में काठियावाड़ी है वहाँ एक डिज़ाइन बनाई जाती है। तो इसी प्रकार ये काशीदाकारी कढ़ाई कौन करती थी? तो उसकी माँ और दादी काशीदाकारी करने का काम करती थी। वह उन्हें सुई में रेशम पिरोने से लेकर बूटियाँ उकरते हुए देखती, यानी कि दादी या उसकी माँ जब रसोई में रेशम डालती और वो काशीदाकारी कढ़ाई करती तब ये इला उन्हें देखते ही रहती। और जब ये काशीदाकारी कढ़ाई करती तो इला ने मन में ठान लिया कि वो भी क्या करेगी, ये डिज़ाइन सीख लेगी और कपड़ों पर डिज़ाइन बनाने का काम करेगी। न जाने कब उसने काशीदाकारी करने के ठान ली, यानी कि उसके मन में कब ठान लिया ये किसी को पता नहीं था। यह भी उसने अपने पैर के अंगूठों का सहारा लिया, यानी कि एक काशीदाकारी कढ़ाई किसके सहारे करती थी? तो वो अपने दोनों पैर के जो अंगूठे थे उन अंगूठों के सहारे करती थी। दोनों अंगूठों के बीच वो सुई थमाती थी और उस सुई में रेशम का धागा डालकर वो कपड़ों के ऊपर आसानी से क्या करती थी, वो कढ़ाई यानी कि डिजाइन करने का काम करती थी। पर कहते हैं ना, जहाँ चाह वहाँ राह, यानी कि उसके मन में इच्छा थी वो डिज़ाइन करने की और वहाँ उसे रास्ता मिल गया और वो अच्छे अच्छे डिज़ाइन करने लगी। उसके विश्वास और धैर्य ने कुदरता कुदरत को भी जुटला दिया, यानी कि उसके मन में जो विश्वास था, उसके मन में जो धैर्य था, उस विश्वास ने, उस धैर्य ने उसे उस का, काम में क्या किया, सफल बना दिया और इस कुदरत को भी क्या किया, हरा दिया, ऐसे यहाँ बताया गया है। आगे पंद्रह सोलह साल की होते होते इला काठियावाड़ी काशीदाकारी में माहिर हो चुकी थी, यानी कि जब वो पंद्रह सोलह साल की थी तब ये काठियावाड़ी काशीदाकारी जो कढ़ाई है, जो आ, कला है, उसमें वो क्या हो गई थी? माहिर हो चुकी थी। यानी कि उसका हाथ कोई भी पकड़ नहीं सकता था, वो अच्छी अच्छी डिज़ाइन बनाती थी। किसी वस्त्र पर किस तरह के नमूने बनाए जाए, कौन से रंगों के नमूना खिल उठेगा और टाँकों कौन से लगे, ये सब वह समझ गई थी। यानी कि कौन से कपड़े पर किस प्रकार की डिज़ाइन बनानी चाहिए, किस रंग की डिज़ाइन बनानी चाहिए, कौन सा रंग कौन से कपड़े पर अच्छा दिखेगा, ये सब क्या करती थी? तय करती थी। कौन सा टाका, कौन से रंग का टाका कौन से कपड़े पर अच्छा दिखेगा, ये वो तय करती थी। और पंद्रह सोलह साल की होते होते ये सब उन्होंने क्या किया था? सीख लिया था और वो अच्छी डिज़ाइन बनाने लगे थे। एक समय ऐसा भी आया, अब उसके द्वारा काढ़े गए परिधानों की प्रदर्शनी लगाई। यानी कि जो डिज़ाइन वो बनाती थी, है ना, जो कपड़े पर वो डिज़ाइन बनाती थी, जो कढ़ाई करती थी, उनकी क्या करने लगी वो? प्रदर्शनी भी लगाई जाने लगी। जैसे कि आपने कई बार प्रदर्शनी देखी होगी, है ना, कि आर्ट की प्रदर्शनी प्रदर्शनी होती है, जैसे कि अलग अलग प्रकार के चित्र बनाए जाते हैं, उसकी प्रदर्शनी होती है और वो प्रदर्शनी हम देखने के लिए चले जाते हैं। तो उसी प्रकार इला भी क्या करती थी, जो कढ़ाई करती थी, उन कढ़ाइयों की कभी कभी क्या हो जाती थी, प्रदर्शनी लगती थी। इन परिधानों में काठियावाड़ी के साथ साथ लखनऊ और बंगाल की झलक रहा रहा थी। यानी कि जो जो काशीदाकारी करती, उन काशीदाकारी कढ़ाइयों में वो क्या करती थी, जो बंगाल की डिज़ाइन है, मैंने जो पहले दिखाई है ना ये डिज़ाइन, इसका भी समावेश वो उस काशीदाकारी कढ़ाई में करती। कभी कभी वो लखनऊ की डिज़ाइन का समावेश उस कड़ा कढ़ाई में करती या डिज़ाइन में करती, और कभी कभी इस डिज़ाइन का समावेश वो उस डिज़ाइन में करती। यानी कि काशीदाकारी कढ़ाई वो ठीक तरह से करते हुए हमें दिखाई देती थी। इन सबको एक साथ मिलाकर वो अच्छी सी डिज़ाइन बनाती थी और इसकी झलक उस डिज़ाइन में दिखाई देती थी। इला ने काठियावाड़ी टाँकों के साथ साथ और कई टाँकों भी इस्तेमाल किए थे। जैसे मैंने आपको पहली बार दिखाए थे, है ना, चित्र में, हाँ, टाकिया भरवा टाका, हाँ, कसौती टाका, जैसे अलग अलग टाके दिखाई देते हैं। ये देखो, यह अलग प्रकार का टाका है, ये अलग प्रकार का टाका है, ओके। और जो तीसरा चित्र है ये अलग प्रकार का टाका है और ये अलग प्रकार का, ये कसौती टाका है, ये भरवा टाका है। यानी कि इला क्या करती है तो ये काठियावाड़ी टाकों के साथ साथ कई अलग अलग प्रकार के टाकों का वो इस्तेमाल करती है और उसी प्रकार की डिज़ाइन वो बनाती। पत्तियों को चिकनकारी से सजाया था, है ना, जो मैंने पहले दिखाया था चिकनकारी डिज़ाइन, हम्म, जो पहले मैंने दिखाया था चिकनकारी ये देखो, ये ये जो है, इसे क्या कहते हैं? चिकनकारी टाका, यानी कि चिकनकारी डिज़ाइन कहा जाता है। तो वो क्या करती थी? पत्तियों के चिकनकारी से सजाया था, यानी कि चिकनकारी टाका उसी प्रकार की डिज़ाइन बनाकर वो पत्तियों को सजाती। डंडियों को काते से उभारा था, यानी कि जो डंडे थे उन डंडियों से वो क्या करती थी, जैसे कातियों से ये काते वाला जो डिज़ाइन है उसे वो उभारती थी, उसे वो सजाती थी। पशु पक्षियों की ज्यामितीय आकृतियों को कसूती और जंजीर से उठा रखा था, यानी कि पशु पक्षियों की जो चित्र थे, जो आकृतियाँ बनाती थी, वह किस टाकों से बनाती थी? तो कसूती टाका जो है, जो मैंने पहले दिखाया था, उस कसूती टाकों से बनाती, जंजीर जैसे टाकों से बनाती और उन्हें अच्छी तरह से आकार देती थी। पारंपरिक डिजाइनों में यह नवीनता सभी को बहुत भाई। तो पारंपरिक जो डिज़ाइन है, उन डिज़ाइनों में ये अलग अलग प्रकार की जो नवीनता लाती थी, तो ये नवीनता सभी को क्या करती थी, बहुत अच्छी लगती थी। इला के पाँव अभी रुकते नहीं थे, यानी कि इला के जो पाँव थे, पैर थे, वह अभी रुकते नहीं थे। आंखों में चमक थी, होठों पर मुस्कान थी और उसके मन में अनूठा विश्वास था, यानी कि अनोखा विश्वास था। और उस विश्वास के बलबूते पर वो क्या करती, सुनहरी रूपाली बूटियां उकरते थकती नहीं थी, यानी कि वो डिज़ाइन बनाना कभी भी थकती नहीं थी। वह हमेशा कपड़ों पर क्या करती, डिज़ाइन बनाती ही रखती। उकेरता मतलब बनाती थी, यानी कि अच्छे अच्छे प्रकार की अलग अलग प्रकार की वो डिज़ाइन बनाती रहती थी। यानी कि इस कहानी में यही बताया गया है कि इला यदि हाथ से अपाहिज हो, लेकिन उन्होंने हम जो काम करते हाथ से, वो सभी काम वो किसके सहारे करते थे, पैरों के सहारे करती थी। और जब उसे पता चला कि अपने हाथ काम नहीं करते, तो उन्होंने उसे चुनौती माना और वो सभी काम पैर से किए। और आगे जाकर जो काशीदाकारी कढ़ाई है, काठियावाड़ी की जो काशीदाकारी कढ़ाई है, उसमें क्या किया, वो माहिर हो गई और उसमें अलग अलग प्रकार की डिज़ाइन बनाई। और इसी कारण इला क्या हो गई, सभी भारत में मशहूर हो गई, उसकी डिज़ाइन मशहूर हो गई, सभी लोग उसे जानने पहचानने लगे। आज हम कई ऐसे लोग हैं जो अपाहिज होकर भी हाँ, अपने जीवन में क्या हो गए, सफल हो गए। तो इसी प्रकार हमें भी अपने जीवन में यदि कोई समस्या हो तो उस समस्या का क्या करना चाहिए, डटकर सामना करना चाहिए, उस पर हल निकालना चाहिए और हमें जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। जैसे इला बढ़ती गई, उसी प्रकार हमें भी हमारे जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। यही इस कहानी के द्वारा बताने की कोशिश की गई। आपको कोई आशंका हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हो। तब तक के लिए धन्यवाद।